बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो इस लेक्चर से हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज नंबर 3.2 को। क्वेश्चन नंबर वन है कि if x varies directly as y, x जो है वो वेरी कर रहा है डायरेक्टली एज वाई। अब यहाँ पे इस सेंटेंस छोटा जो सेगमेंट है इसका मतलब ये है कि x is directly proportional to y, ठीक है। So if x varies directly as y and अगला उन्होंने जो दिया हुआ है वो कह रहे हैं कि x is equal to nine when y is equal to fifteen। देखो यहाँ पे जो है इन्होंने क्या किया हुआ है कि हमें x की वैल्यू भी दे दी और y की वैल्यू भी दे दी। तो जब हम x और y की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारे पास जो इनके दरमियान कांस्टेंट आ रहा है कि उसकी वैल्यू फाइंड हो जाएगी, ठीक है। फिर हमने क्या करना है कि वो क्वेश्चन कह रहे हैं कि फाइंड x, हमने फाइंड क्या करना है, x find करना है when y is equal to thirty। Y की वैल्यू अगेन गिवन है, हमने x की वैल्यू फाइंड करनी है और कांस्टेंट k की वैल्यू हम ऑलरेडी जो है यहाँ से फाइंड कर चुके होंगे। सो सॉल्व करते हैं इसको। हम लिखेंगे <clears throat> हम लिखेंगे कि given that x is directly proportional to y, जिसका मतलब ये है कि भाई x is equal to, अगर मैंने साइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी को जो है कन्वर्ट करना हो, चेंज करना हो साइन ऑफ इक्वलिटी में, तो मैं लिखूंगा इक्वल टू और इसके साथ जो है कांस्टेंट k लगाऊंगा, ठीक है। इसको करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। नाउ अब यहाँ पे हमारे पास क्या है कि हम लिखेंगे कि पुट या पुटिंग x is equal, ये चीज पुट करेंगे यहाँ पे कि x is equal to nine and y is equal to fifteen in equation number one. यहाँ पे हमने क्या करना है कि x की और y की वैल्यू को पुट करके क्या फाइंड करना है, k को फाइंड करना है, ठीक है। सो हम सॉल्व करते हैं इसको। हम लिखेंगे कि x हमारे पास है नाइन इक्वल टू k अपनी जगह पर, y जो है मेरे पास कितना है 15। नाउ k हमने फाइंड करना है, k के साथ 15 मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो मेरे पास आएगा k is equal to nine upon fifteen। Three से चूंकि कैंसिल हो सकते हैं दोनों, इसमें लिखूंगा नाइन थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो मेरे पास k की जो वैल्यू है वो कितनी आ गई, k is equal to three upon five. ये मेरे पास क्या फाइंड हुआ, k की वैल्यू। अब आगे जो है क्वेश्चन कह रहे हैं कि फाइंड x। मैंने बेसिकली क्या फाइंड करना है, x find करना है when y is equal to thirty। So हम लिखेंगे यहाँ पे कि मैं यहाँ पे स्पेस बना लेता हूँ थोड़ा सा, यहाँ पे हम लिखेंगे now Put y is equal to, now put y is equal to 30 and k is equal to 3 upon 5 in equation number 1. In equation number 1. So हमारे पास equation number 1 क्या था बेसिकली? Equation number 1 हमारे पास था कि x is equal to k x, sorry k y. So हम लिखेंगे x is equal to k हमारे पास है 3 अपॉन 5 और y मेरे पास जो है, y जो है वो क्या है, y की वैल्यू है 30। सो यहाँ पे जो है कैंसिलेशन करते हैं, 5 वन ज़ा 5, 5 सिक्स ज़ा 30, तो मेरे पास बेसिकली क्या बन गया, 3 एंड 6, 3 6 ज़ा 18। सो हमारे पास आंसर आ गया कि when y is equal to 30 and x is equal, sorry, k is equal to 3 upon 5, then the value of x is 18। ठीक है, यही हमारे पास जो है क्या चीज़ है, आंसर आ गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं कि given that question number 2 बिल्कुल सेम है क्वेश्चन नंबर 1 की तरह, लेकिन थोड़ा सा, आ, डिफरेंट दिखता है ये। सो हम लिखेंगे कि बेसिकली क्वेश्चन नंबर 2 क्या कह रहा है कि given that R is directly proportional to S। पहला चीज तो उन्होंने खुद दे दिया हमें, मैं यहाँ पे इसके साथ साथ लिखता भी जाऊंगा। Given that R is directly proportional to S, which means R is equal to KS, ये हम ऑलरेडी जानते हैं। ठीक है, सो वो कहते हैं and R is equal to 140 and S is equal to 5। देखो हमें जो है R की वैल्यू भी दे दी, S की वैल्यू भी दे दी, तो इससे हमें क्या फाइंड हो जाएगा, K की वैल्यू फाइंड हो जाएगी, जो कि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है कि find the constant of variation. Find the constant of variation means K। खैर, एक तो हमने फाइंड करना है K की वैल्यू को, दूसरा वो कह रहे हैं कि also calculate the value of S, the value of S when R is equal to 170. When R is equal to 170, आप R की वैल्यू पुट कर लोगे और K की वैल्यू जो आपने फाइंड की है वो पुट कर लोगे, तो आपके पास क्या फाइंड होगा, ऑब्वियसली S find हो जाएगा। सो, हम सॉल्व करते हैं इसको, हम लिखेंगे put, put R is equal to, ये हमने पुट करना है कि put R is equal to 140 and S is equal to 5 in equation number 1। ठीक है, इक्वेशन नंबर 1 में जब आप R is equal to 140 and, uh, S is equal to 5 put कर लोगे तो हमारे पास आएगा 140 equal to K into 5. 5 यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, इस तरफ आएगा तो डिवाइड हो जाएगा। हम इस तरफ क्यों ले आ रहे हैं, क्योंकि हम k की वैल्यू को फाइंड कर रहे हैं और k के साथ 5 मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये डिवाइड हो जाएगा, हमारे पास आएगा 140 divided by 5 equal to k. Now हमारे पास है फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फोर बच गए फाइव, एट ज़ा फोर्टी, फाइव एट ज़ा फोर्टी। सो के हमारे पास किसकी इक्वल है, हम लिखेंगे this implies k is equal to twenty eight. K की वैल्यू जो है वो फाइंड हो गई। जो क्वेश्चन का पहला रिक्वायरमेंट था कि find the constant of variation, यानी के फाइंड कर ले, वो हमने फाइंड कर दिया। अब सेकंड पार्ट पे आते हैं, वो कहते हैं also calculate the value of S when R is equal to 170। So हम लिखेंगे now, now put R is equal to, R मेरे पास क्या है 170, ठीक है, R is equal to 170 and K is equal to 28 in equation number 1. So equation number 1 basically मैं दोबारा यहाँ पे जो है लिख रहा हूँ। इक्वेशन नंबर 1 मेरे पास है R is equal to K S, R is equal to K S, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर 1 है। सो इसमें हम पुट करेंगे R मेरे पास है 170 इक्वल टू K मेरे पास है 28 और S हमने फाइंड करना है। S find करना है, S के साथ 28 मल्टीप्लाई हो रहा है तो लेफ्ट हैंड साइड पे जब आएगा तो क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा, तो हमारे पास आएगा 170 divided by 28 equal to S, equal to S, ठीक है। नाउ 2 से जो है हम इसको कैंसिल कर सकते हैं, तो हम लिखेंगे टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, और यहाँ पे जब करेंगे सो टू एट ज़ा सिक्सटीन, वन बच गए तो वन टू फाइव ज़ा टेन। सो बेसिकली हमारे पास बन रहा है 85 डिवाइडेड बाय 140, 85 डिवाइडेड बाय, सॉरी, वन, uh, 140 नहीं है बल्कि 14 इक्वल टू एस। अब चूंकि ये हमारे पास बेसिकली जब भी कोई इम्प्रॉपर फ्रैक्शन आपके पास आ रहा हो तो आपने क्या करना है, उसको प्रॉपर फ्रैक्शन बनाना होगा। सो हम क्या करेंगे कि 85 को डिवाइड कर लेंगे किसी से, 14 से। जब 14 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा 14, um, 14 टू ज़ा 28, 14 फोर ज़ा 56, और उसके अलावा जो है हमारे पास क्या बन रहा है देखते हैं ज़रा, 14 सिक्स से क्या बन रहा है। 14 को जब आप 6 से करोगे तो सिक्स फोर ज़ा twenty four, two carry, six one ज़ा सिक्स, टू एट, एटी फोर बन रहा है, ठीक है। सो 14 को जब आप 6 के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा 84। आपके पास जो रिमाइंडर है वो क्या बना 1। सो हम इसको लिख सकते हैं कि S is equal to S is equal to six one upon fourteen, six one upon fourteen, यही हमारे पास क्या बना आंसर, ठीक है। अच्छा, अगर, अगर इन केस आपको ये समझ नहीं आया हुआ है तो आप इस तरह देख लें कि इस चीज़ को हम कहते हैं क्वोशंट, ये हमारे पास है रिमाइंडर और ये हमारे पास है डिवाइजर। सो फार्मूला क्या है कि quotient into remainder upon divisor. So quotient हमारे पास क्या है सिक्स, मैंने सिक्स लिख लिया। उसके बाद रिमाइंडर क्या है वो है मेरे पास वन, मैंने वन लिख लिया। उसके बाद नीचे मेरे पास है डिवाइजर, डिवाइजर मेरे पास है फोर्टीन, मैंने फोर्टीन लिख लिया, ठीक है।